नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत करती हूँ मैं मोनिका आपका मेरे चैनल पे। तो आज मैं लेके आई हूँ हरी मिर्च के अचार की recipe. मैं दो तरीके से हरी मिर्च का अचार डालूँगी, एक नींबू के साथ और एक भरवा हरी मिर्च का अचार। तो चलिए बिना देर लगाए शुरुआत करते हैं हरी मिर्च के अचार का।
तो सबसे पहले ले लेंगे ये वाली हरी मिर्च जो थोड़ी सी मोटी होती हैं। इसकी मैंने एक बार आपको सब्ज़ी भी बना के दिखाई थी। तो इसमें आ, हमने इसको मैंने इसको धो लिया है बहुत अच्छे से और भरवा मिर्चों के लिए इसको बीच में से हम काट लेंगे इस तरीके से। काटने के बाद हम इसको थोड़ा सा धूप में सुखा देंगे ताकि इसका पानी जो है अंदर का और बाहर का सारा निचोड़ जाए। तो इसको मैंने धूप में डाल दिया है और दूसरी वाली मिर्चों के लिए भी मैंने धो के मिर्चों को इस तरीके से काट लिया है बीच में से। ये देखिए, इस तरीके से जितनी भी मिर्चें हैं वो काट लेंगे और और कटने के, ये सारी कटने के बाद इसको भी सुखा लेंगे और ऐसे ही नींबू को भी इस तरीके से चार हिस्सों में काट लेंगे धोने के बाद और इसको भी सुखा लेंगे। ये देखिए, नींबू और हरी मिर्च दोनों सूख चुकी हैं। करीब इसको सात आठ घंटे के लिए सुखाना है। तो अब इसमें मैंने डाल दिया है नमक, अचार का मसाला जो मार्केट में मिलता है, गरम मसाला, हींग, काला नमक और तेल और जो हमारे पास सफ़ेद वाला सिरका होता है वो। ये सारी चीज़ें डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। सिरका जो है वो करीब जैसे उसी का ही जो ढक्कन होता है वो आधा ढक्कन डाला है और ये आधा किलो मिर्च का मैंने बनाया था। तो ये देखिए सारा कुछ मिलाने के बाद ये अचार तैयार है। एक दिन इसको धूप में रखेंगे और अगले दिन से ये तैयार हो जाएगा खाने के लिए। दूसरे वाले के लिए भी इसमें मैंने डाला है अमचूर, नमक, अचार का मसाला, गरम मसाला, हींग और सिरका सफ़ेद वाला और तेल। दोनों ही अचार में जो हम तेल यूज़ करेंगे वो सरसों का तेल यूज़ करेंगे। और ये सिरका भी आपको इसमें भी सिर्फ एक ढक्कन ही डालना है। सिरके से एक्चुअली जो अचार होता है वो ख़राब नहीं होता है। और इसको अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें मिर्चे में भर देंगे इस मसाले को और उसको भी हम एक दिन या के लिए रख सकते हैं या फिर आप ऐसे भी बना, जैसे भरने के बाद तुरंत भी इसको खा सकते हैं। और भरने के बाद ये मिर्च का अचार तैयार हो जाएगा। तो देखिए कितने अच्छे से ये दोनों ही मिर्च के अचार मेरे तैयार हो गए। अचार का जो मैं मसाला यूज़ करती हूँ, आप मार्केट में बहुत सारे मसाले आते हैं, कोई भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको घर में आ, मसाला तैयार करना हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं उसको recipe बता दूँगी। तो देखिए ये मेरी मिर्चें तैयार हो गई हैं अचार के मसाले की। और ये दोनों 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 recipe ये अचार की आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you. Radhe Radhe.